अलू प्यारे बच्चों कैसे हो सबी उनके पास बने हैं भ Теперь हम 12 कला में हैं अभी इंग्जामिनेशन बहुत ओंग हो रहा है टो जो हैliस्ट?". बच्चों को form के बारे में पता है लेकिन सभी form के बारे में नहीं पता कि हमारे कौन सा बेस्ट हो सकता है और मुझे कौन-कौन से form फिल करने चीए ओके, इसके बारे में आज मैं डिटेल में discussion करूँगा, ओके सबसे पहले आपके पास form है J-E main का, ओके J-E main का form फिल करिए और J-E advance यह तो आप सभी को normally सभी को पता है, ओके, second आपके पास जो option आता है, मैं जो recommended करता हूँ, वो है जैसे धेली University, यानि की DU, जिसे बोल जादाता है, IAT के लेवल का institute है, जामिया है, अलिगंड मुर्चिलिम University है, और भी जैसे जवारला, नेरू है, जो Central Universities होती है, ठीके 45 तो वो है, एक आपका commonly जो special form फिल होता है CUCT का, जो आपके जो जामिया, DU, अलिगंड है, इन सब के, अकेले के लिए के सब के एक एक form फिल करने होते हैं, और हमारे बहुत सारे स्टेट है, जहां पर Central Universities बने होए हैं, उन सबी के लिए एक ही form फिलिंग होती है CUCT का, ओके, तो आपको CUCT का related, अगर information चाहिए, तो उसके लिए मारा एक other channel है, जिसको, जो है, link description में दे रहा हूँ, जो future of India के नाम से, okay, then हम बात करते हैं, CUCT normally हो गया, तो आपको first of all, JMN का फिल करना, then CUCT का फिल करना, उसके अंदर 12 University है, हो सकता है, धेली बगरा भी, धेली उनिवर्सिटी बगरा भी, इस बार उसी में कर ले, सब कुछ हो सकता है, कोई वालब guarantee नहीं है, करे की PY का फिल करें, चीक है, अब आप तो 12 में है, तो हो सकता है, आपने फिल ना किया हो, अगर किया है, तो अच्छी बात है, उसे आप IASC और ICER में अडिमिसर ले सकते हैं, okay, अब जो हमारे पास जो दूसरा, आगे अगर हम बढ़ें, तो हमारे पास जो बोर्ड के एक्जामिशन जो होते हैं, उसमें आपके अच्छा माक्स होने पर हर स्टेट के लिए जो कट ओप डिकलेट किया जाता है, IAT टेस्ट का, कि इस स्टेट के लिए एत्ते माक्स है, जैसे मेजर ली जैसे सिबी अच्छी के लिए 84, 85 ऐसे होता है, और almost स्टेट के लग लग होता है, जैसे किसी का 74 है, किसी का 75 है, किसी का 80 है, 85 है ऐसे कुछ होता है, ओके सो आप आज सर की वेबसाइट पर देख सकते हैं, इसके रिगार्डिंग पर मैं वीडियो बनाता रहता हूँ इंजिनेरिंग वाला पर, ओके, देन हम आगे बढ़ता है, फिर आपको कौन सा फिल करना है, फिल करना है, देन मेरे पैरे बच्छो, देन आपको बढ़ना है next application, next application का भी आपको एक फिल लिंग करना है, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर भी जो है दो institute आते हैं जो फहले आपको आइसर के बारे में बता देतों थोड़ा सा यहार आइसर जो है मारे देश के research institute है top research institute है ओके जैसे आइसर पूर्निय आइसर बुफाल आइसर मोहाली आइसर तिरवंत पुरम और आइसर साथ आइसर है जैसे बेरम फूर बगरा बगरा ओके सो इसमें admission लेने के आपके लोगों के पास तीन ओप्षिन है एक आप लोगों के पास के लिए जो कि आप 11 में फिल कर सकते हो ओके देन आप लोगों के पास option आता है वह जेई एडवांस का उसके लिए अगर आप जेई में देते हो कलीर क के लिए eligible हो देन आपके पास third option होता है आई एटी टेस्ट आई सर एप्टी टेस्ट ओके उसमें आप अगर सो प्लस मार्क्स लेया होते हो तो आपको जो है आई सर मिल जाता है 180 में से ओके देन हम आगे बढ़ते हैं मैंने आपको तीन चार ओप्षिन बता दिए जेई में सब्सक्राइब दो ओके सोरी जेए में सीटी आई सैर अगे बढ़ते हैं अपनेक्स अग्जाम एन इस्ट नेस्ट एक्जाम उसमें क्या होता है सुटेट पास्टिसिपेट करते हैं आपको एक भी पैसा नहीं लेगेगा आपको एक पैसा नहीं लेगेगा समझ रहे हो आपको होस्टल तकात पैसा जो है आई एसाई खुद पे करेगा आपका और हाँ अभी तो और सुनिया आप आपको जो है दस जार उपए पर में तो वहाँ पे पढ़ने का आई एसाई आपको देगा खुद हाँ बिलकुल ठीक सुना गुडिया समने बिलकुल ठीक सुना दस जार उपए वो तुमको देगा वहाँ पे पढ़ने का ओई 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 मज़ा आगया आई एसाई के बाद में जो इंस्टिटूट मेरे पास आता है वो है आई एसी एस इंस्टिटूट है जो की सेंट्रल गवर्मेंट मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस के एंटर में चलता है ओके और देन उसके बाद में जो आता है वो आता है हमारे पास चन्नाई मैथेमेटिकल इंस्टिटूट यानि जिसको हम CMIB बोलते हैं जिसको मैथेमेटिक्स में धुरंदर है न वो ले ले मज़ा आ जाएगा सच बता रहा हूँ मैथेमेटिक्स का इसे अच्छा इंस्टिटूट आपको ख़ई नहीं मिलेगा बहुत पुराना 1948 के लगवर्म का इंस्टिटूट है सोरी मुझे डेट कंफर्म नहीं है जो आपका जो आई एसाई था वो तो बहुत पुराना 1948 के लगवर्म का इंस्टिटूट है देन आपको कुछ बहुत अच्छे को लिजों के एक्जामिनिसन अगर आपको मैं बता हूँ तो फिर अब जैसे अप्लिकेशन के अंदर बहुत सारे बच्चे इसे होंगे जिनको इन सब के बारे में बहुत ज़्यादा नोलेज नहीं होगी तो मैं जो है मेरे जो है दोस्तों का अफ्लिकेशन फॉर्म दे रहा हूँ मेरा भी दे रहा हूँ ठीक है जो कि अभी आईसर में पढ़ रहा है आईसर मुंबई में पढ़ रहा है और भी रेपुटेटेट आईएसर बगारा हम पढ़ रहा है तो आप जो है गूगल फॉर्म फिल कर सकते हो ठीक है उसका कुछ चार्जेज है ज्यादा कुछ चार्जेज नहीं है यार वो अगर मैं तो आपको फरीफ को स्कार देता लेकिन वह तो आप- लोगों को क्यों करेंगे अडिवम प्चा से साट रुपह वह आपको फूरा गाइड करेंगे थीक है तो आप नीचे गुगल फिल कर सकते हो जैसे ही आपके performance के साब से आप से contact कर लेंगे वो लोग ज्यादा कोई कोस्ट नहीं है 50-60 रुपए अगर किसी को interest हो तो apply कर सकता है लेकिन हाँ उनकी जैसे तुमारी जिंदगी बन सकते हैं यह सच बता सकता हूं फिर आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने के सकतीच तक हैनेडा में जितने भी इंजनेरिंग को लेज नहिद जितने भी बड़े से बड़े सोटा से सारे के सारे जैइमेंE का स्कुर देखते हैं ऐके सारे के सारे के सारे अब आपको कुछ बहुत अच्छे colleges बताता हूं जो इस पेसली मलब जैसे top colleges होते हैं उस पे फरक नहीं पड़ता कि private हो की government हो बस हमें placement तगडा मिलना चाहिए लेकिन कुछ colleges ऐसे भी है जैसे मेरे जैसे गरीब लोगों को लिए effort करना भी बहुत मुस्किल होता है ठीक है जैस दिरुबाई इंस्टिटूट गुजरात बिल्कुल मुकेस अंबाई जी का जो इस्टिटूट है ना उसमें चले जाओ प्राइवेट है वैसे लेकिन मज़े ही मज़े हो जाएंगे भाई ठीक है डारेक जीओ में भी जाने का मुका मिल सकता है तुम्हें ओके दिरुबाई जो दूसरा जो आता है निर्मा उनुबरसेटी टकडी उनुबरसेटी भाई न इटि के बाद में इंटरनेशनल कुछी कंपणिया जो कहीं कहीं आते हैं जैसे दिरुबाई इंस्टिटूट है निर्मा इंटी उनुपरी आईटी है और ट्रिपल आइटी है टृपल आईट से यहां पर कोई नहीं देता आपको लाखो करोड़ों में ठीक है यहां पर दस बीस जारी मिलता है ठीक है ना तो जस्ट अब बताते हैं बाते फोर्म के अंदर कुछ प्राइवेट कुछ गोवर्मेंट टोप इंस्ट्रिटूट जस्ट फर्स्ट अपॉल आपके पास अलिगंगा यंशिट्रिट ही जा सकते हो वेलोर सारे सारे कॉन लेकिन दिमाग बुहत कि खतरनाक हो जाता है विलोर बचे का कओ के खो सुक्षब संफसी करें चले जाओ tat उनिवर्सटी है और भी बहुत सारे हैं वेलो टार्गेट करो असारम टार्गेट करो किया यह इत्ती टार्गेट करो कलिगंगा इंस्टिट्यूट ओके भूनेश्वर के अंदर जो है नाइसर आइसर आपने सुन लिया होगा स्टेट के अंदर उनका प्लेश्वर्ट उत्ता अच्छा नहीं होता ओके देन आप टार्गेट कर सकते हो जो मदरास वाला जो है अब्दुलकलाम जी ने एरो नोटिकल किया था बॉइस साब गजब का इंस्टिट्यूट है उसको टार्गेट कर सकते हो जेग देली को बिल्ट करना बिल्कूर मत बोला जेग देली के अंदर डीट्यू नसाइटी जो वो कौन-कौन सी है च्यार कौ प्राइटस भी देली को टारिट कर लेना आप राजस्तान में एक कोलेज अच्छा लगता है उत्ता ज़्यदा प्लेस्मेंट नहीं है राजस्तान में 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 एक कोलेज है अंबीम इंजिनेरिंग कोलेज उसके लिए आपको रीप का प्लिकेशन फॉम फिल्ड करना पड़ लोगों के और जो है उनकी जो counseling होती है जेए के basis पे उसको ACPC बोलते हैं ACPC counseling process उसमें भी आप admission ले सकते हो और जो ACPC के अंदर यह क्या scene होता है अगर आप जेए के basis पे apply कर रहे हैं आपने अगर exam नहीं दिया तो जनाब आप private college जो में नहीं जा सकते हैं यानि कि आप निर्मा और दिरुबाई में नहीं जा पाएंगे इसलिए आपको जो है उनका entrance exam जरू target करना है निर्मा university ध्यान रहे जिरुबाई अंबानी इस्टिटी ध्यान रहे IIT इसर ध्यान रहे जेक देली ध्यान रहे जेक चंडिगर रहे राजिस्तान के लिए रीप है पंजाब के अंदर एक college है जिसे target कर सकते हो आई के गुजराल पंजाब टेक्निकल University को कैसे scoult विश्वाना व्यों CT वीड्स पिलानी कारणित्स पिलता में किसका किस्का इंटरस व्यों सकते हो इंडिया सेचेgy इजूकेशन मिलेगी आपसे मैं कमिटमेंट कर सकता हूँ because education system अच्छा है बले ही वहां का placement बहुत कम हो bits पिलानी में आना है मुझसे contact कर सकते हो जरूर अच्छा कासा करवा दूँगा ठीक है preparation exam का ठीक है जो बच्चे अभी 12th के अंदर है first of all target करना है यही देना ही देना है तुमको किसी भी हाल में कुछ यार कुछ प्राइवेट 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 जो कि आपका application form बराएंगे 100% आप उसके चक्कर में फस भी होंगे मैं भी जब छोटा था 12th क्लास में था तो मैं फस चुका था वो क्या करते हैं आपके 12-1300 रुपए लेते हैं एक exam करवाते हैं conduct और उस exam में क्या होता है कि आपको जो है exam के अंदर आपको बोलेंगी कि हम आपको scholarship दिलाएंगे खुछ private companies उसके साथ colleges connected है उसके अंदर admission होते नहीं है वो direct उनके अंदर बेजता रहता है 10-10,000 रुपए हर किसी से वो लेता रहता है इस परकार से आपके साथ बहुत बड़ा fraud हो सकता है आपकी जिंदगी पूरी बरबाद हो सकती है तो आप इनसे बच्चे रहिए और ऐसी application form का बिल्कुल form ना बरिये जितने भी application form थे I think मैंने include कर दिये है अगर मैंने कोई छोड़ दिया है तो आप मुझे नीचे comment पर बता सकते हो हमें video force करके एक दो और searching मार लेता हूँ कि मैंने कौन सा थोड़ा है एक जो मर्देपरदेश का MHCET वाला है वो भी I think अच्छा option होता है मर्देपरदेश की state की वो तेयर counseling process है वो तो JE का होता है लेकिन जो विदाउत जही जो application form है वो कौन कौन से है वह ही है बहुत ज़्यादा important तो जैसे की WBJW जादवपूर उनिवर्सिटी बाप को ले जाओ ठीक है उसको जरूर टार्गेट करना तुम लोग जादवपूर उनिवर्सिटी 15-20 जहार उपय के अंदर IAT के लेवल का placement मिल जाएगा तुमको जनाब IAT के लेवल का placement जादवपूर उनिवर्सिटी एडमिसर लेना उतना मुश्किल भी नहीं है आस्वान भी नहीं है फिस बहुत कम है placement बहुत ज़दा है उदर उडिसा और उदर का ज़दा मुझे नोलेज हानी तेलंगाना का मुझे ज़्यादा नोलेज हानी ओके और मैं इदर नोर्मली जो अपने हिंदी पठी चेतर है इसका बता रहा हूँ क्योंकि मेरे को तेल को बगरा कुछ समझ नहीं आती वहां का उदर सबसे अच्छा जो मुझे यह लगता है एमाइटी मदरास वाला जो है उसके लिए आपको TNEA का एक्जाम देना पड़ता है TNEA को आप टारिगेट कर सकते हो जैक धहली में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो लेकिन वो तो जैई है अब अब जो टोप इंस्टिटूट जो मैंने बताये थे उसका आप द्यान से एक्जाम कोपी पेन ले ले गुडिया एक गुडिया सुन कोपी लिख ले ले लिख ले एक्जाम देना मज़े करो बाद मज़े हो जाएंगे तुमारे एक्जाम लिख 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 लिए लिख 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 देन सेक्वेंस भाई चले तो फिर तुम लिखेंजो निर्मा यूनिवर्सिटी ओके देन तुम लिखो बिट्स पिलानी ओके देन तुम लिखो धिरूबाई अमबानी वाला जो इस्टिट्यूट है फुल पंटो उसका जो सोर्ट पंटो मुझे आध नहीं है यार जो यह इस इस्ट्रटोट में जो बता रहा हूं यह मलब जो मिड़ी किलास से इसे लिए बेलों करते उसके लिए पॉसिभल नहीं है जैसे थापन पर उन्नोश butisti, जो किसी रिया यार उसके ऐ्लिस से अच्छे आपको कोलेज मिल जाएंगे ओके एंड ट्रिपल आइटी जोते हैं मारे नाइटी होते हैं यह सारी जो उसे ही मिलते आपको पता है जही के यह hospitals स्कुल सुके मनिपाल गुरुप का अपने नाव सुना होगा मनिपाल इस्टिूट के सर्म का मैं हम अलोलर का हमने डिसकस कर रही ही लिया और जो है ढ़ेट्स भिट्स पलानी वाला है उसको बीट्स वोलते हैं लोग जो एक और आ रहा है मिरे पास कोचीन उनिवरसेटी क टारगेट कर सकते हो इसको महारास्टा का Common Entrance टेस्ट होता है स्टेट गवड्नेन्ट के एंटर में चलता है इसको भी आप टारगेट कर सकते हो और अर्चिंगे एग्रीकल्चर वाली जो भचें वह ए पी एम सीटी बाद सकते हो टी ए नाट्टा जो है वो नेशनल इलिजिबलेटी का मेंट्रेंस टेस्ट है सोरी तमिलाडू एप्टी टेस्ट है नीट का आप सभी को पता ही होगा ओके देन जो है टोप कोलिजिज फॉर बिटेग है देली उनिवरसिटी ओके यार जो हेदराबाद ए ट्रिप्रलाइटी हेदराबाद उसका CSC का प्लेस्मेंट बहुत तकड़ा जाता है लेकिन वो प्राइवेट है उसमें भी एड्मेसर लेना उतना आसान ही है एक मेरे पास जो गया था बेस्ट कोलिजों का वह मुंबई उनिवरसिटी गाइस मुंबई उनिवरसिटी सुना तुम लोगोंने कुछ बुमबई उनिवरसिटी का मतलब समझते हूं आप मतलब नातमा गांदी जी सरदार पटेल जी हमारी मुकेस अंबानी जी जितने भी हमारे बड़े-ब बड़े खत्रनाक जमाल सरदार पटेल जी है मारे तिलक साब है मारे पता निक बड़े-बड़े बहुत खत्रना खत्रनाक आदमी उनिवरसिटी से पड़े हैं तो सोच व्यार कब से उपन हुआ होगा जैसे बोंबे फ्लाइंग कलेब वहां पे जी आडी ट्याता ने 1839 में वहां से लिया था एरोफलेन उडाने का एर इंडिया स्टार्ट की टाटा एलाइंस एर इंडिया बनने ही फिर से टाटा जी ने खरेड ली ओके ठीक है न तो यार और भी इंसान हों में भी छूट गए होंगे तो मैं आपको जो कमेंट बगरा में डाल दूंगा अगर तु ठीक है तेंक्यू सो मैच बबाई टेक केर और गूगल फोर्म दे रहा हूं उसको फिल कर सकते हो तुमको फुल गाइड करेंगे वो लोग ओके और एक दिन एक समोसा मत खाना हो और क्या होता है तेंक्यू बबाई टेक केर खूब पढ़ेगा और फोड़ दो जेई मेन को आ आज मैं IAT Bombay पूछा था IAT Kharagpur से ओके सो इसके लिए जो है खूब जचा के मैनत कीजिए और छोटों से प्यार करिए बड़ों का समान करिए घमन को त्याग दीजिए सरम को त्याग दीजिए यूटूब पर आके बोलिए दूसरों से बाते कीजिए और बुक्स अपने परिवार का समान कीजिए जिसकी वज़से आप यह वीडियो देख रहे हैं अपने डेडी को अपनी मुम्मा को थैंक यू बोले जिसकी वज़से आपके पास ही मोबाइल है लेप्टोप है कंप्यूटर है थैंक यू शो मैच बबाए टेक केर